नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
हाईकोर्ट जज के लिए कौरव की अनुशंसा। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता पुष्पेंद्र कौरव के नाम की अनुशंसा की, राष्ट्रपति लेंगे निर्णय। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने मध्यप्रदेश हाईकोर्ट के न्यायाधीश पद पर नियुक्ति के लिए Jabalpur के वरिष्ठ अधिवक्ता पुष्पेंद्र कौरव के नाम की अनुशंसा की है। कॉलेजियम की 1 सितंबर को हुई बैठक में ये निर्णय लिया गया। कौरव वर्तमान में मध्य प्रदेश सरकार के महाधिवक्ता हैं। इस पर अब राष्ट्रपति को आखिरी फैसला करना है। राष्ट्रपति इसी महीने इस पर निर्णय कर सकेंगे। 2009 में कौरव सबसे कम 33 वर्ष की उम्र में उप महाधिवक्ता, फिर अतिरिक्त महाधिवक्ता और जून 2017 में पहली बार महाधिवक्ता बनाए गए। उस समय शिवराज सिंह चौहान की सरकार ने तत्कालीन एजी रवीश अग्रवाल का इस्तीफा मंजूर करने के बाद कौरव को दिल्ली से वापस बुलाकर यह जिम्मा सौंपा था। प्रदेश में कांग्रेस की सरकार में वापसी के बाद उन्होंने पद छोड़ दिया था। प्रदेश में 15 महीने बाद फिर सत्ता बदली तो एक बार फिर पुष्पेंद्र कौरव एमपी के 18वें महाधिवक्ता बने। 45 वर्षीय पुष्पेंद्र कौरव के नाम को राष्ट्रपति की ओर से मंजूरी मिल गई तो वे महाधिवक्ता के पद से सीधे हाईकोर्ट में जज बनने वाले वे पहले व्यक्ति होंगे। महाधिवक्ता पद संभाल चुके कई लोग हाईकोर्ट में जज बने, लेकिन पद संभालते हुए ऐसा पहली बार होगा।
हम दिखाते रहे खबर आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।